नमस्कार and welcome to Study Glows. मैं हूँ Prashant Mavani. I hope you learning good my dear friends. आपकी स्क्रीन पर आप देखिए एक शिप है, इसका नाम है INS Kirpan, Indian naval ship Kirpan. Bharat ने ये जो शिप है इसको Vietnam को गिफ्ट में दे दी है। तो आज हम इस विषय पर विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले तो ये प्रश्न उठता है कि ये वाला टॉपिक जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। भारत के फॉरेन रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। इंडिया वर्सेस चाइना वाली सिचुएशन एक लंबे समय से चल रही है, एज वी ऑल नो, और एक लंबे समय से चाइना जो है वो पाकिस्तान की मदद करता आया है और पाकिस्तान हमारा दुश्मन देश है। तो अगर आप हमारे दुश्मन देश को अपग्रेड करेंगे इन टर्म्स ऑफ मिलिट्री, तो हम भी उन देशों की मदद करेंगे जिनके साथ आपके प्रॉब्लम्स चल रहे हैं। तो Vietnam और चाइना के इश्यूज जो हैं वो चल रहे हैं और यहां पर भारत Vietnam की मदद कर रहा है, तो इनडायरेक्टली चाइना की ताकत को कम करने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भी ये टॉपिक जो है वो इंपॉर्टेंट बनता है। फिर हमारी एक फॉरेन पॉलिसी का पार्ट है एक्ट ईस्ट पॉलिसी, और इसमें आसियान के जो 10 देश हैं वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आसियान और एक्ट ईस्ट पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। Indo Pacific region, Japan, Australia, USA जैसे देशों के साथ मिलकर ने भारत ने एक क्वाड ग्रुप बनाया है जो इंडो पैसिफिक रीजन के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रुप है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट बन जाता है। इंडियन ओशियन रीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंडियन ओशियन रीजन में सबसे एक इंपॉर्टेंट और ताकतवर अगर कोई देश है तो वो हमारा देश भारत है। तो इंडियन ओशियन की रक्षा करने के लिए, क्योंकि चाइना जो है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा पेनिट्रेट कर रहा है, तो इसको कंट्रोल करने के लिए भी भारत बहुत सारे स्टेप्स उठा रहा है और उनमें से ही ये एक स्टेप है। साउथ चाइना सी जो है वो एक ऐसा सी है जो इंडियन ओशन यानी कि हिंद महासागर और पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर को जोड़ने वाली कड़ी है। तो it is very very important कि ये साउथ चाइना सी जो है ये ओपन रहे, फ्री रहे, राइट, इसमें किसी भी देश की दादागिरी ना हो, वरना ये पूरा इंडो पैसिफिक रीजन जो है ये प्रभावित हो सकता है। So that's why this particular topic is important. India और Vietnam के रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और global south leadership, global south यानी कि डेवलपिंग देश का एक लीडर के तौर पर भारत जो काम कर रहा है, तो उस दिशा में देखा जाए तो भारत ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट अलग-अलग पॉइंट से देखा जाए तो ये टॉपिक जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। आगे बढ़े उससे पहले डियर फ्रेंड्स, डॉक्टर मयूरिका दास ने एक डार्क साइकोलॉजी का कोर्स तैयार किया है। ये कोर्स Study Glows के मोबाइल ऐप पर अवेलेबल है। एक कूपन कोड भी है डार्क फोर्टी, अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे then you will get discounts. So to find out more about this particular course, download Study Glows app. अगर कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज है, डाउट्स है तो आप हमें इन नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। राइट डियर फ्रेंड्स, अब बात करते हैं लेटेस्ट अपडेट के बारे में। INS Kirpan जो है ये एक वॉरशिप है, नेवल शिप है और भारत ने इसको Vietnam को गिफ्ट किया है। Vietnam के defence minister general Phan Van Giang Bharat की यात्रा पर आए थे। इसी महीने वो भारत में थे और जब वो यहाँ पर थे उसी समय पर भारत ने ऑफिशियली ये अनाउंसमेंट किया था कि हम ये वॉरशिप जो है वो Vietnam को गिफ्ट के तौर पर देने वाले हैं। रही बात Vietnam देश की, तो ये दक्षिण पूर्वी एशिया का एक देश है, साउथ ईस्ट एशिया का देश है। और जो आसियान के बारे में मैंने आपको बताया, तो आसियान यानी कि association of South East Asian nation, ये बनता है आसियान। टोटल 10 देश जो है वो आसियान के मेंबर हैं। तो Vietnam जो है वो आसियान का एक मेंबर देश है। अब रही बात Vietnam के मैप की, तो यहाँ पर आप देखिए this is South China Sea, ये वाला साउथ चाइना सी है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इसके मैप को भी हम अच्छे तरीके से देखने वाले हैं। बाकी आपको आसियान के अलग-अलग देश नज़र आ रहे हैं, जैसे कि ये म्यांमार हैं, Thailand, Laos, then you have Vietnam here of course, Cambodia है, right, then you have Malaysia, Indonesia है यहाँ पर, फिलीपाइंस हैं, फिर ब्रुनाई नाम का जो एक देश है that is the ninth one, and then you have here Singapore, right. तो सिंगापुर जो है ये टेंथ कंट्री है। तो ये 10 आसियान के देश हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दिस इज Vietnam. इसको थोड़ा और जूम करके अच्छी तरीके से देखें तो हैनोई जो है वो Vietnam का कैपिटल है। यहाँ पर देखिए Vietnam जो है वो चाइना के साथ लैंड बाउंड्री शेयर कर रहा है और यहाँ पर पानी की यानी कि मैरीटाइम बाउंड्री भी शेयर कर रहा है। This is Gulf of Tonkin और यहाँ पर आप देख सकते हैं right, this is South China Sea का पानी है पूरा। यहाँ पर ताइवान है और बाकी के देश हैं। अगर आपको मैप के साथ जुड़ी हुई और डिटेल्स चाहिए तो इस वीडियो को यहाँ पर पॉज करके आप इस मैप को अच्छी तरीके से स्टडी कर सकते हैं, राइट। मैंने बेसिक इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो आपके साथ शेयर कर दी हैं। Now dear friends, India की बात करें तो पहली बार ऐसा हो रहा है कि भारत ने इस प्रकार का जेस्चर किया है, राइट। भारत ने पहली बार किसी ऐसे देश को इस प्रकार की वॉरशिप जो है वो गिफ्ट में दी है।
तो this is of course a big thing for our country India. दूसरी चीज, Vietnam हमने देखा कि एक ऐसा देश है जो चाइना के साथ लैंड और मरीन बाउंड्री शेयर कर रहा है, तो ऐसे देश को इस प्रकार की शिप देना जो है वो अपने आप में एक बहुत बड़ा डिफेंस का डिसीजन है। नेवी की बात करें, इंडियन नेवी ने ये किरपान के ट्रांसफर के बारे में ये कहा कि जो लाइक माइंडेड देश हैं, जो लाइक माइंडेड पार्टनर्स हैं, उनकी कैपेसिटी और उनकी कैपेबिलिटी बढ़ाने के लिए भारत जो है वो कमिटेड है। So this is again a big thing. जो मैंने ग्लोबल साउथ के बारे में बात बताई, आसियान के बारे में बात बताई, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इंडियन नेवी का एक बहुत बड़ा ये स्टेटमेंट है। History की बात करें तो भारत ने कुछ दूसरे देशों को मिलिट्री इक्विपमेंट और छोटे वेसल्स प्रोवाइड किए हैं, जैसे कि मालदीव्स को, मॉरिशस को हमने मिलिट्री और मिलिट्री इक्विपमेंट और छोटे-छोटे वेसल्स प्रोवाइड किए हैं। म्यांमार को हमने एक सबमरीन भी प्रोवाइड की थी, लेकिन इस प्रकार की active warship जो है, एक फ्रिगेट किसी को देना जो है, तो that is not frigate, sorry, एक कॉर्वेट हमने दी है, तो this is a big thing, right. Corvette और फ्रिगेट में क्या डिफरेंस होता है, राइट, उसको भी आज हम समझने वाले हैं, डोंट वरी अबाउट इट। अब बात करते हैं हम इंडिया और Vietnam के रिलेशंस के बारे में। 1950s से ही दोनों देश जो है वो एक दूसरे के पॉलिटिकल मित्र रहे हैं। बहुत सारे अलग-अलग इंटरनेशनल इश्यूज पर दोनों देशों ने एक दूसरे को हमेशा सपोर्ट किया है, खास करके ये जो साउथ चाइना सी वाला इश्यू जो है, तो इसमें भारत का सपोर्ट Vietnam को पूरा रहा है और बदले में जब भी चाइना वाला कोई इश्यू आता है तो Vietnam जो है वो भारत के सपोर्ट में रहता है। तो अच्छी मित्रता है दोनों देशों के बीच में। पिछले कुछ सालों से दोनों देशों के बीच में रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुए हैं और जो मेन फोकस रहा है दोनों देशों का, that is defence. Security cooperation काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और ख़ास करके इंडो पैसिफिक रीजन में जिस प्रकार के नए नए चैलेंजेस सामने आ रहे हैं, तो इस चीज़ को लेकर दोनों ने एक दूसरे के साथ सिक्योरिटी कोऑपरेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ा चुका, बढ़ा दिया है। कोऑपरेशन की बात करें तो maritime security, joint military naval exercises और इंटेलिजेंस शेयरिंग, ये तीन बड़ी बड़ी चीज़ें जो ओवरऑल डिफेंस के अम्ब्रेला के तहत आती हैं, तो इन तीनों बड़ी बड़ी चीज़ों में दोनों का कोऑपरेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। ऑफ कोर्स दोनों देशों का एक कॉमन अगर कोई कंसर्न्ड कंट्री है या फिर कंसर्न इन द सेंस कि किसी देश को लेकर दोनों चिंतित हैं, तो that is of course China. और चाइना का जिस प्रकार से असर्टिवनेस, जो मिसबिहेवियर चाइना का बढ़ा है, जो दादागिरी चाइना की बढ़ी है, तो इस चीज़ को लेकर दोनों देश जो है वो चिंतित रहते हैं। तो इसलिए दोनों की मित्रता जो है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लॉजिकल साबित होती है, राइट। अब बात करते हैं इस शिप के बारे में जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसका नाम है किरपान, राइट। ये एक active warship है, यानी कि ये अभी भी हम यूज़ कर रहे थे, अब यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि अब ये हमने ऑफिशियली हैंड ओवर कर दी है। तो ये इंडिजीनियसली बिल्ड मिसाइल कॉर्वेट है, राइट। ये एक कॉर्वेट शिप है। वो कॉर्वेट और फ्रिगेट का डिफरेंस भी मैं आपको समझा दूंगा, डोंट वरी अबाउट इट। 1991 में हमने इसको कमीशन किया था, यानी कि 1991 से भारत इसका इस्तेमाल कर रहा है। और किरपान जो है वो एक प्रकार का प्रतीक है कि भारत की जो नेवल कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी अच्छी है, और हम इंडिजीनियसली हमारे देश में ही स्वदेशी इस प्रकार की जो वॉरशिप है उसको डिज़ाइन भी कर सकते हैं और पैदा भी कर सकते हैं। तो किरपान जो है वो इस चीज़ का प्रतीक है, हमारी नेवी की ताकत का प्रतीक है। ये Khukri class submarine, sorry not submarine, ये कुखरी क्लास कॉर्वेट है, राइट। और ये थर्ड ऐसी indigenously build Khukri class missile corvette है, इसमें मिसाइल की भी फैसिलिटी है। स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो डिस्प्लेसमेंट यानी कि कितना लोड ये उठा सकती है, डिस्प्लेसमेंट जिसको कहते हैं तो one, one thousand four hundred and twenty three short ton या फिर one thousand two hundred and ninety one ton. बाकी कितनी लंबाई है, चौड़ाई है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये इसके स्पेसिफिकेशन है, जो चीज़ें आपको समझनी चाहिए कि ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट शिप क्यों है, तो इसके वेपन्स को समझ लीजिए। वेपन्स की बात करें तो इसमें चार पी फिफ्टीन टर्मिट हैं, ये मिसाइल लॉन्चर्स हैं। तो ये मिसाइल लॉन्चर्स जो हैं ये दूसरी जो शिप होती है उनको डिस्ट्रॉय करने में इसका इस्तेमाल होता है। तो ये इसकी एंटी शिप कैपेबिलिटी है, this is the most important thing. इसके अलावा इसमें एक S A N five Grail launcher है जो एयर डिफेंस मिसाइल्स के लिए, मीन्स एयर डिफेंस मिसाइल्स हैं, ये लॉन्च करने के लिए ये ग्रेल लॉन्चर का इस्तेमाल होता है, which is a very important thing. अगर किसी एरोप्लेन को उड़ाना है तो इसके लिए इसका इस्तेमाल हो सकता है। इसमें A K one seven six seventy six M M sixty calibre की मेन गन है और दो A K six thirty thirty M M की गन्स हैं। रही बात मिसाइल्स की, तो भारत मिसाइल्स हैंडओवर करेगा इस फ्रिगेट के साथ, इसकी क्लैरिटी जो है वो डिफेंस मिनिस्ट्री ने नहीं दी है। अब बात करते हैं फ्रिगेट और कॉर्वेट में क्या डिफरेंस होता है। देखिए, एक जो कॉर्वेट होती है, राइट, वो सबसे छोटी ऐसी शिप होती है जिसको आप वॉरशिप की कैटेगरी में ऐड कर सकते हैं। कॉर्वेट से अगर कोई छोटी शिप है तो फिर वो वॉरशिप की कैटेगरी में नहीं आएगी। तो सबसे छोटी अगर होती है तो दैट इज कॉर्वेट। उससे थोड़ी बड़ी मीडियम साइज्ड जो शिप होती है तो वो होती है फ्रिगेट। फ्रिगेट जो होती है वो डिस्ट्रॉयर से छोटी होती है। डिस्ट्रॉयर जो है वो सबसे बड़ी, उससे छोटी होती है फ्रिगेट और उससे छोटी होती है कॉर्वेट। तो फ्रिगेट कॉर्वेट के साथ साथ डिस्ट्रॉयर क्या है वो भी आपको पता चल गया। It is the biggest out of this frigate and corvette. ठीक है, अब बात करते हैं साउथ चाइना सी के बारे में। साउथ चाइना सी में जो डिस्प्यूट है, जो इश्यू है, वो लॉन्ग स्टैंडिंग है। लॉन्ग स्टैंडिंग यानी कि एक लंबे समय से चल रहा है और ये टेरिटरी को लेकर डिस्प्यूट है और मैरीटाइम पानी को लेकर यहाँ पर डिस्प्यूट जो है वो चल रहा है और बहुत सारे देश इसमें इन्वॉल्व हैं। दावों की बात करें, क्लेम्स की बात करें तो अलग अलग आइलैंड्स, अलग अलग रीफ्स, शैल्स और पानी को लेकर साउथ चाइना सी में अलग अलग देशों का क्लेम है। अब यहाँ पर ये वन, टू, थ्री और फोर आप देख रहे हैं, तो पैराकल आइलैंड्स हैं, तो ये वाले जो आइलैंड्स आप नज़र आ रहे हैं, दिस वन जो वन के बाजू में लिखे हुए हैं, दिस इज पैराकल आइलैंड में आपको लेज़र पॉइंट की मदद से समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर जो आइलैंड्स नज़र आ रहे हैं, दिस आर पाराकल आइलैंड, ये नंबर वन यहाँ पर लिखा है। नंबर टू जो है ये वाले छोटे छोटे डॉट्स जो नज़र आ रहे हैं ऑरेंज वाले, ये स्पार्टली आइलैंड्स हैं। फिर थ्री पर देखिए स्कारबोरो शॉल, तो ये यहाँ पर है, और नाटूना आइलैंड्स हैं तो ये यहाँ पर हैं, नाटूना सी जो हैं तो यहाँ पर ये नटूना आइलैंड्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आप ऑब्जर्व कीजिए, जो चाइना यहाँ पर बॉर्डर शेयर करता है साउथ चाइना सी के साथ, तो यहाँ पर ये लाल लाइंस आपको नजर आ रही हैं, दिस वन, तो आप काउंट कीजिए one two three four five six seven eight और नाइन। ये नाइन जो लाइंस हैं इसको कहते हैं नाइन डैश लाइंस, राइट। अब चाइना क्या कह रहा है कि चाइना ये कहता है कि हमारा हमारे एक राजा थे, तो उस राजा के कंट्रोल में ये पूरा साउथ चाइना सी था। तो एक अपनी हिस्ट्री की जो पुरानी किताब है जिसका कोई ऐसा क्लेम नहीं है, कोई ऐसे डॉक्यूमेंट्स नहीं है चाइना के पास, बस कुछ अपने हिस्ट्री के क्लेम्स कर रहा है कि ये पूरी जो ये पूरी जो टेरिटरी है वो हमारी टेरिटरी है। तो चाइना ये कहता है कि ये पूरा क्षेत्र जो है, ये वाली लाइन जो आप देख रहे हैं, आप समझ लीजिए लगभग लगभग पूरा ये साउथ चाइना सी जो है वो हमारा है, ऐसा चाइना का क्लेम है। अब Vietnam का क्लेम है, फिलीपाइंस का क्लेम है, इंडोनेशिया का है, राइट। और यहाँ पर मैंने देखिए आप लिखा हुआ है नाइन डैश लाइन। अब इसको अगर जूम करके देखें तो आज हम Vietnam मीन्स फिलीपाइंस और दूसरे देशों पर नहीं, लेकिन Vietnam का जो क्लेम है वो देखिए। Vietnam कहता है कि ये इतना पानी जो है, इतना पोर्शन साउथ चाइना सी का वो हमारा है। और यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कि चाइना जो है वो Vietnam का पानी जो है उसका उसका क्लेम कर रहा है कि ये वाला पोर्शन हमारा है। तो ये एक डिस्प्यूट जो है ये दोनों के बीच में एक लंबे समय से चल रहा है और चाइना का मिसबिहेवियर जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रहा है। तो सॉवरेनिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, मैरीटाइम बाउंड्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, यहाँ पर रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा है, ऑयल और दूसरे नेचुरल रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा हैं। और अगर आप बड़े मैप को देखेंगे तो इंडियन ओशियन और पैसिफिक ओशियन का जो रूट है, तो ये रूट साउथ चाइना सी से होकर निकलता है। तो अगर कोई देश इस पर पूरी दादागिरी करेगा या फिर अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश करेगा तो इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के बीच में कनेक्शन जो है वो टूट जाएगा। तो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर मैरीटाइम इकोसिस्टम जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स है। So this this is the reason कि साउथ चाइना सी जो है वो इंपॉर्टेंट भी है और इसमें क्या डिस्प्यूट चल रहे हैं वो भी आपको मैंने बता दिया है। अब ये सारी चीज़ें जो हुई है, गिफ्ट हमने दी, तो चाइना का क्या रिएक्शन आया है?
चाइना के डिफेंस मिनिस्टर ली सेंगफू की एक मुलाकात जनरल फैन वैंग गियांग के साथ हुई। तो Vietnam और चाइना के डिफेंस मिनिस्टर्स के बीच में एक मीटिंग हुई और इस मीटिंग में चाइना ने यह कहा है कि वो हेनोई के साथ, यानी कि Vietnam के कैपिटल के साथ, Vietnam की सरकार के साथ मिलकर कम्युनिकेशन और कोऑपरेशन को और ज़्यादा आगे बढ़ाना चाहता है। तो आई होप आज की इस डिस्कशन से आपको ये पूरे क्षेत्र के बारे में क्या चीज़ें चल रही है, इंडिया Vietnam, जितने भी टॉपिक्स हमने डिस्कस किए हैं सारे के सारे टॉपिक्स आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। इंफॉर्मेशन नहीं, नॉलेज आपको प्राप्त हुई होगी, इंफॉर्मेशन के साथ साथ of course knowledge. So dear friends, I am Prashant Mawani. मैं Study Glows पर लेक्चर्स लेता हूँ, क्यूरियसली एजुकेशन नाम की एक यूट्यूब की चैनल है, इस पर भी मैं लेक्चर्स लेता हूँ। और जाने से पहले I would like to remind all of you to make the most out of this dark forty discount code जो ये डार्क साइकोलॉजी कोर्स पर अवेलेबल है। Thank you very much for your love and support. God bless you all. जय हिंद।